नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। बिहार में कोरोना के मामलों में अभी स्थिरता नजर आ रही है। आलम कुछ यूं है कि मामले पांच से कम या इसके आसपास ही नजर आ रहे हैं। ऐसे में लोगों को काफी हद तक इस बात की खुशी थी कि शायद हमने कोरोना की इस लड़ाई में जीत हासिल कर ली है और मामले भी इसी ओर इशारा कर रहे थे, लेकिन अचानक से दक्षिण अफ्रीका में उत्पन्न हुए कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन ने फिर से लोगों और स्वास्थ्य विभाग के कान खड़े कर दिए हैं, क्योंकि जिन भी देश में कोरोना के इस नए वेरिएंट ओमिक्रॉन ने अपना असर दिखाया है, वहां मामले तेजी से बढ़ रहे हैं और दूसरी लहर झेल चुके देश में अब पहले से ही सतर्कता के साथ काम किया जा रहा है। यही कारण है कि बिहार में भी अभी से ही अलर्ट जारी कर दिया गया है, क्योंकि देश चाहे कोई भी हो, शत प्रतिशत आबादी के लिए अस्पताल की व्यवस्था कर पाना कहीं से भी मुमकिन नहीं है। दूसरी लहर में हमने देख ही लिया है कि यह बीमारी तेजी से बढ़ी और लोगों के पास अस्पताल का दरवाजा भी खुला नहीं रहा। बिहार में भी लोगों को अस्पताल और ऑक्सीजन के लिए भटकते देखा गया था। यही कारण भी है कि हाल ही में बिहार सरकार के गृह विभाग ने 30 नवंबर को अनलॉक 10 के तहत दिशा निर्देश जारी किया था। विदेश से आने वाले यात्रियों के लिए भी इसमें एक गाइडलाइन तय की गई है, लेकिन अब इसमें बिहार सरकार ने थोड़ा बदलाव किया है, जिसके तहत सरकार ने अब ये तय किया है कि अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों से बिहार आने वाले यात्रियों को केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के दिशा निर्देश का पालन करना होगा। दिशा निर्देश के तहत अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों से आने वाले यात्रियों को Air Suvidha portal पर स्वघोषणा पत्र भी देना है। इसमें पिछले 14 दिनों की यात्रा विवरणी के अलावा यात्रा शुरू होने के बहत्तर घंटे के अंदर कोरोना का नेगेटिव rtpcr report भी पोर्टल पर अपलोड करना होगा। इसके अलावा कई अन्य जरूरी जानकारी और एहतियात बरतनी होगी। यात्रियों को airport पर पहुंचने के बाद स्वघोषणा पत्र की प्रति भी दिखानी होगी। इन सब के बीच बिहार में कोरोना के मामलों में भले ही कमी देखने को मिल रही हो, लेकिन बीते 48 घंटे में पटना में कोविड 19 के कारण कई लोगों की जान जाने की खबर सामने आई है। हालांकि ऐसा मामला लंबे समय के बाद देखने को मिला है कि कोरोना के कारण बिहार में किसी की जान गई है। बीते कुछ महीने से मामले तो सामने आ रहे हैं, लेकिन जान गंवाने वालों के नाम नहीं आ रहे थे, जिसको लेकर अब स्वास्थ्य विभाग भी परेशान नजर आ रहा है। ऐसे में डॉक्टरों की यही सलाह है कि कोरोना के मामलों में भले ही कमी आ रही हो, लेकिन अभी भी सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क का उपयोग करना बेहद ही जरूरी है। अगर इसमें लापरवाही की गई तो कोरोना की एक और लहर को आने से कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि अगर आप अभी सड़क पर निकलेंगे तो भले ही आपने मास्क लगाया हुआ हो, लेकिन आपके आसपास लोगों ने मास्क को जैसे कहीं बक्से में बंद कर दिया है, क्योंकि उन बुद्धिजीवियों को तो यही लगता है कि उन्हें कोरोना नहीं हो सकता। ये कोरोना क्या है? खैर, दो लहर के बाद भी जो नहीं संभले उन्हें अब स्वयं परमात्मा भी नहीं समझा सकते। लेकिन हमारी दरख्वास्त यही है कि अगर आप तीसरी लहर नहीं चाहते हैं तो अपने घर वालों को सुरक्षित देखना चाहते हैं तो बस खुद ही जिम्मेदारी ले और मास्क लगाएं और दो गज की दूरी बनाकर रखें। इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए धन्यवाद।